तो भाई बात करते हैं यहाँ पर चाबी के बारे में। तो यहाँ पर आपको टाटा का लोगो मिल जाता है, नॉर्मल सा की है, कोई भी फ्लिप की आपको नहीं मिलेगा एंड कोई भी बटन आपको नहीं मिलता है भाई। So guys welcome back to my channel, my name is Gerard and you are watching Gerard. तो मेरे सामने जो गाड़ी आप देख रहे हो भाई, ये है आपका 2025 टाटा टियागो का एकदम Base Model, जो है आपका एक्सी वेरिएंट। अभी एक्सी वेरिएंट किन लोगों के लिए है? जो लोग भाई गाड़ी खरीदना चाहते हैं एंड मॉडिफाई जी भर के करना चाहते हैं, उन लोगों के लिए भाई ये Base Model है। इसका एक शोरूम प्राइस मैं आपको बता देता हूँ। सो ऑल ओवर इंडिया इसका एक शोरूम प्राइस है five lakh sixty five thousand. On road तकरीबन आपका साढ़े छः लाख के करीब ये गाड़ी आ जाएगा एंड उस प्राइस रेंज में भाई ठीक ठाक ही है, नॉर्मल फैमिली कार के लिए सही है। तो भाई पहले जो मैं करूँगा वो है मैं इसका लाइट ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। तो आपको यहाँ पर मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग मिलेगा। सो यहाँ पर मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर अगर आप इसको लेफ्ट साइड पे घुमाएंगे गाड़ी अनलॉक हो जाएगा एंड अगर आप इसको राइट साइड पे घुमाएंगे देन आपका गाड़ी लॉक हो जाएगा। सो यहाँ पर आपको रिमोट सेंट्रल लॉकिंग नहीं मिलेगा, नॉर्मल सा सेंट्रल लॉकिंग आपको मिल जाता है। सो ये भी मैंने आपको दिखा दिया, तो आपको दिक्कत नहीं होगा अगर आप ये गाड़ी खरीदेंगे। सो यहाँ पर इसको डाल देते हैं भाई अंदर एंड यहाँ पर जो लाइट है मैं ऑन करके आपको दिखा देता हूँ। सो सामने के बारे में अगर बात करूँ, यहाँ पर आपको प्रीमियम सा ही फ्रंट प्रोफाइल मिल जाता है। यहाँ पर आप क्रोम पे ह्यूमैनिटी लाइन मिल जाता है, न्यू टाटा लोगो है, ट्राई एरो डिजाइन पे यहाँ पर ग्लॉस ब्लैक ग्रिल दिया गया है, ऑल हैलोजन हेडलाइट्स आपको मिल जाता है यहाँ पर। सो आप देख सकते हो हैलोजन लाइट्स है, रिफ्लेक्टर सेटअप है, यहाँ पर हैलोजन पे टर्न इंडिकेटर्स है। कोई डीआरएल ये सब तो आपको नहीं मिलेगा। फॉग लाइट का हाउसिंग है, आप एज एन एक्सेसरी वो लगवा सकते हो। तो Base Model है भाई, कोई भी आप ज़्यादा फीचर एक्सपेक्ट मत कीजिए, बट ये जो लाइट है आप इसको अपग्रेड कर सकते हो। तो चलते हैं भाई अभी गाड़ी के साइड पे। सो साइड से काफ़ी क्यूट दिखता है ये गाड़ी एंड आपको साइड से लगेगा भी कि ये Base Model है इसका टायर देख के, क्योंकि आपको यहाँ पर नॉर्मल से यहाँ पर स्टील व्हील मिलता है, कोई भी व्हील कैप्स एलॉय आपको नहीं मिलेगा यहाँ पर। एज एन एक्सेसरी या फिर आफ्टर मार्केट पे आप लगवा सकते हो। टायर का जो प्रोफाइल है वो थोड़ा सा छोटा है क्योंकि यहाँ पर आपको 155 80 आर थर्टीन का टायर मिलता है। सो यहाँ पर आपको 13 इंची का टायर मिल जाता है। सामने डिस्क ब्रेक है A B S C B D के साथ। इंडिकेटर जो है आपको फेंडर पे मिल जाता है हैलोजन पे, जैसे कि आप लोग देख सकते हो जल रहा है। यहाँ पर जो ओ आर वी एम्स है आपको फुल मतलब मैट ब्लैक पे मिलता है, हाथ से ही आपको ऑपरेट करना पड़ेगा। एंड इसका जो ग्लास है वो आपको अंदर पे वो डंडी से मतलब इसको आ, चेंज करना पड़ेगा। मैट ब्लैक पे डोर हैंडल है, ये तो सेंट्रल लॉकिंग तो मैंने आपको दिखा दिया था। बी पिलर आपको बॉडी कलर में मिलेगा, कोई भी मैट ब्लैक ट्रीटमेंट नहीं है, कोई भी एंटेना आपको नहीं मिलेगा क्योंकि भाई Base Model है, कोई भी सिस्टम आपको नहीं मिलता है। पीछे का टायर्स के बारे में अगर बात करूँ, पीछे आपको ड्रम ब्रेक मिल जाता है, टायर का प्रोफाइल सेम है 155 80 आर थर्टीन। इसका रियर प्रोफाइल के बारे में बात करूँ तो भाई रियर प्रोफाइल से ठीक ठाक ही है, मतलब पीछे से आपको देख के लगेगा नहीं कि भाई Base Model है, क्योंकि पीछे आपको यहाँ पर टियागो का बैजिंग है, टाटा का लोगो है, कोई भी रियर वाइपर डिफॉगर आपको नहीं मिलेगा। हाई माउंट स्टॉप लैम्प है, ये फिन टाइप स्पॉइलर यहाँ पर भी आपको मिल जाता है। So give this gives this car a good look. यहाँ पर आपको ऑल हैलोजन टेल लैम्प ही मिल जाता है, पीछे आपको दो पार्किंग सेंसर मिल जाता है एंड कोई भी रिवर्स पार्किंग कैमरा आपको अवेलेबल नहीं मिलेगा। अभी टियागो का हर कोई वेरिएंट आप देखेंगे कहीं पर भी आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नहीं मिलता है, अंदर से आपको ओपन करना पड़ेगा या फिर की से आपको ओपन करना पड़ेगा। मैं अंदर से ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। सो डोर्स करते हैं ओपन एंड यहाँ पर आप देख सकते हो आपको लीवर मिल जाता है, इसको पुल करेंगे देन आपका जो बूट है वो ओपन हो जाएगा। तो बूट अगर मैं ओपन करूँ, यहाँ पर आप देखेंगे कोई भी पार्सल शेल्फ या फिर कोई सिक्सटी फोर्टी आपको नहीं मिलेगा। बेंच टाइप सीट्स है, फिक्स्ड हेडरेस्ट है यहाँ पर, डुअल फिक्स्ड हेडरेस्ट। यहाँ पर एक हुक मिलता है, यहाँ पर एक हुक है, यहाँ पर आपको स्पेस दिया गया है गाड़ी का जैक हैंडल ये सब रखने के लिए। एंड लोडिंग लिफ्ट थोड़ा सा हाई है भाई, सो लोडिंग लिफ्ट पे थोड़ा सा आपको दिक्कत हो सकता है इस गाड़ी में, but that will depend from person to person. Boot space का जो इन्फॉर्मेशन है मेरे स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा, आप ज़रूर एक आइडिया बना सकते हो। सो बूट करते हैं क्लोज एंड चलते हैं रियर डोर्स पे। सो रियर डोर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको डुअल इंटी डुअल फिनिश मिल जाता है ब्लैक और ग्रे कलर का। नॉर्मल आपको यहाँ पर विंडो मिलेगा, कोई भी पावर विंडो नहीं मिलेगा, बट इसका क्वालिटी मुझे उतना पसंद नहीं आया। आप देख सकते हो कितना फ्लिमजी है, इसको थोड़ा सा बेटर करना चाहिए। यहाँ पर आपको स्पीकर प्लेसमेंट, ट्विटर प्लेसमेंट दिया गया है, बट कोई भी स्पीकर ट्विटर आपको नहीं मिलेगा। बॉटल होल्डर आपको मिल जाता है। सीट जो है आपको ये ट्राई एरो पैटर्न पे मिल जाता है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी प्रीमियम एक लुक देता है। आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स नहीं, आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट्स आपको नहीं मिलेगा, बट वो एज एन मतलब एज स्टैंडर्ड दे देना चाहिए। डुअल एडजस्टेबल हेडरेस्ट आपको नहीं मिलेगा, फिक्स्ड है, कोई आर्मरेस्ट भी आपको नहीं मिलता है। अंदर बैठ जाता है भाई एंड इंटीरियर देख लेता है। सो लेग रूम काफ़ी सही है, लेग रूम में मुझे कोई दिक्कत नहीं हो रहा है। अंडर थाई सपोर्ट थोड़ा सा लैकिंग है, मेरा हाइट अराउंड सिक्स फीट है, आप देख सकते हो थोड़ा सा नी हाई पोजीशन में मैं बैठा हूँ। बीच में आपको कोई एसी वेंट तो मिलेगा नहीं, सिर्फ आपको एक पॉकेट मिलता है। यहाँ पर अपना फ़ोन वॉलेट रख सकते हो, मतलब बॉटल होल्डर आपको मिल जाता है, फ़ोन या वॉलेट भी आप रख सकते हो। गाड़ी का जो चौड़ाई है दो बंदे के लिए सही है, तीन बंदे फिट नहीं होंगे। यहाँ पर ग्रैब हैंडल है, यहाँ पर आपको एलईडी में रीडिंग लैम्प दिया गया है, दैट इज़ वेरी गुड. यहाँ पर भी आपको ग्रैब हैंडल दिया गया है, बट इसका क्वालिटी आप देख सकते हो भाई, एकदम मतलब क्या बोलूँ भाई। हेडरूम के बारे में बात करूँ, हेडरूम काफ़ी सही है, मेरा हाइट अराउंड सिक्स फीट है, मुझे कोई उतना दिक्कत नहीं हो रहा है। बट अगर आपका height more than six feet है देन थोड़ा सा आपको दिक्कत हेडरूम में हो सकता है। ओवरऑल जो मेरा सबसे बड़ा कंप्लेंट है वो है कि आपको फिक्स्ड हेडरेस्ट मिल जाता है भाई। अभी हर कोई गाड़ी पे ना Base Model से एडजस्टेबल देना चाहिए, सेफ्टी के मामले में ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। आप मेरे से अग्री करते हो कि नहीं, मुझे आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। तभी चलते हैं भाई सामने, सामने का कुछ लुक ऐसा है Base Model का। तो क्या क्या आपको सामने मिल जाता है भाई, अभी हम लोग देख लेते हैं। सो गाइस फ्रंट डोर अगर हम लोग ओपन करेंगे, अंदर पे आप देख सकते हो यहाँ पर भी आपको डुअल फिनिश का इंटीरियर मिल जाता है, ब्लैक और ग्रे कलर का। यहाँ पर भी आपको वो मतलब मैनुअल विंडो मिल जाता है। मैट ब्लैक पे डोर हैंडल है, डंडी से आपको एडजस्ट करना पड़ेगा <laughs> जैसे कि मैंने आपको बोला था। यहाँ पर एक बॉटल होल्डर है, फ़ोन रखने का जगह है, स्पीकर का प्लेसमेंट है। सीट्स जो है आपको यहाँ पर सिर्फ बैक रेस्ट एडजस्ट के साथ ही मिलता है, no height adjustable seats, fabric seats है टायर और डिजाइन के साथ। सीट्स काफ़ी प्रीमियम है। यहाँ पर आपको डुअल एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है सामने, सो दैट्स गुड. यहाँ पर आपको कोई बटन्स नहीं मिलेगा गाइस, सिर्फ आपको एक पॉकेट मिलता है, आप यहाँ पर कॉइन्स वॉइन्स रख सकते हो। तो अभी बैठ जाते हैं भाई अंदर एंड इंटीरियर देख लेते हैं। सो गाइस ये है कुछ interior of the XE base model. अभी Base Model है सो ज़्यादा कुछ आप एक्सपेक्ट मत कीजिए, ठीक है। डुअल फिनिश का इंटीरियर मिल जाता है ब्लैक और ग्रे कलर का। यहाँ पर आपको ग्लव बॉक्स भी काफ़ी मतलब स्पेशियस सा मिल जाता है, अंदर आप देख सकते हो, नो प्रॉब्लम देयर।
ग्लॉस ब्लैक सराउंड है यहाँ पर, ऊपर वाले वेरिएंट्स पे जाएंगे तो ये क्रोम हो जाता है। हैजल लाइट का स्विच है, नीचे आपको भाई आप देख सकते हो कोई भी आपको सिस्टम नहीं मिलेगा, बट वो as an accessory after market में आप लगवा सकते हो। मैनुअल एसी है, सो ये आपका ब्लोअर कंट्रोल है, टेम्परेचर कंट्रोल है, एसी ऑन करने का स्विच ये है। यहाँ पर आपको मिलेगा एयर सर्कुलेशन ऑन ऑफ करने का स्विच। उसके थोड़ा सा नीचे आपको सिर्फ एक ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट मिलता है, कोई भी type A type C port नहीं है। फ़ोन रखने का जगह है, फाइव स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन है। रिवर्स गियर अगर आप लोग देंगे देन आपको यहाँ पर रिवर्स का सिंबल दिखा रहा है, सिर्फ सेंसर का इन्फॉर्मेशन आपको दिखा देगा। यहाँ पर आपको मिलेगा डुअल कप होल्डर्स, यहाँ पर कुछ कॉइन्स वॉइन्स रख सकते हो, मैनुअल हैंड ब्रेक है यहाँ पर। ऊपर आपको भाई नॉर्मल सा मिरर मिलता है, कोई भी मैनुअल डिमिंग का भी फंक्शन नहीं है। यहाँ पर आपको मिलेगा वाइजर में कुछ भी नहीं, एटलीस्ट एक मिरर देना चाहिए था। एंड यहाँ पर सिर्फ आपको एक टिकट होल्डर दिया गया है। स्टीयरिंग जो है डी कट का स्टीयरिंग व्हील मिलता है, बट कोई भी बटन आपको नहीं मिलता है। एडजस्टमेंट के बारे में बात करूँ, सिर्फ आपको हाइट का ही एडजस्टमेंट मिलेगा, रीच का एडजस्टमेंट इस गाड़ी में आपको नहीं मिलता है। नॉर्मल सा वाइपर्स है, यहाँ पर आपको नॉर्मल सा हेडलाइट्स मिल जाता है, कोई भी ऑटो ऑटो हेडलाइट्स आपको नहीं मिलेगा। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर जो है आपको बेस से टॉप मॉडल तक सेम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। यहाँ पर आपको मिलेगा आपका टेम्परेचर लेवल, ये फ्यूल लेवल है, यहाँ पर आप देख सकते हो आपका आरपीएम लेवल है एंड ये आपका स्पीडोमीटर है। ये जो इन्फॉर्मेशन है आप इस बटन के साथ चेंज कर सकते हो। एज यू कैन सी बहुत सारा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर दिखा देगा। सो ऑल ओवर काफ़ी सही है ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, बट अगर आप एनालॉग का शौक रखते हो देन भाई ये इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप लोगों के लिए नहीं है। ओवरऑल विजिबिलिटी जो है, विजिबिलिटी काफ़ी सही है, उसमें आपको कोई दिक्कत होगा नहीं। सिटी राइड के लिए एकदम सही गाड़ी है, सो आप एकदम मज़े में ये गाड़ी चलाएंगे। पीछे का भी विजिबिलिटी सही है एंड साइड का भी विजिबिलिटी आपको अच्छा खासा मिल जाता है इस गाड़ी में। बट एक जो मेजर दिक्कत है कि अगर आपको उस साइड का मिरर एडजस्ट करना पड़ेगा देन आपको स्ट्रेच करके करना पड़ेगा। सो वही एक मेरे लिए कंप्लेंट है। So anyway guys, this is the interior review of the XE base model of the Tata Tiago 2025 Tata Tiago. तो कैसा लगा भाई आपको इंटीरियर, मुझे आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी चलते हैं भाई गाड़ी के बाहर और मैं मेरा वर्डिक्ट आपको दे देता हूँ। सो गाइज ये था मेरा detailed review of the all new 2025 Tata Tiago का XE base model. अभी ये Base Model जैसे मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला था उन लोगों के लिए ही है जो लोग मॉडिफिकेशन का शौक रखते हैं एंड थोड़ा बजट जिन लोगों का टाइट है। अगर आप फर्स्ट कोई गाड़ी लेना चाहते हो एंड अगर आपका बजट सेवन टू एट लैक्स है देन मैं बोलूँगा आप ये वेरिएंट ज़रूर देख सकते हो, क्योंकि अंडर सेवन लैक्स ये आपका ऑन रोड आ जाएगा। एंड मॉडिफिकेशन भी आप कर सकते हो। अगर आप एक लाख रुपए बजट एक्सटेंड करके आप मॉडिफिकेशन करेंगे देन गाड़ी भाई पूरा कंप्लीट हो जाएगा अपना चॉइस के हिसाब से। So that is a good point about this car. So आज के लिए मेरा वॉक अराउंड रिव्यू यही था गाइस। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मैं मिलूंगा आपके साथ मैं नेक्स्ट वीडियो पे। टिल देन, चाओ।